Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने बच्चों को, जो छोटे बच्चे हमारे घर में होते हैं, दो से तीन साल के बच्चों को घर में ही हम कैसे पढ़ाएँ और उनके लिए हमें कौन कौन सी बुक्स परचेज करनी है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले ये बुक है ये अल्फ़ाबेट की, जिसमें A for apple, B for ball वगैरह होता है। ये बुक आपको लेनी ज़रूरी है। अब आपको पढ़ाने का तरीका क्या है? इसको पढ़ाने का तरीका ऐसे है, ए फॉर, यहाँ पे आप फिंगर रखवाएँगे, A for apple, A for X, A for ant, A for aeroplane. तो इस तरीके से क्या होता है कि बच्चा जब फिंगर रख रख के पढ़ता है तो उसे आसानी से कैच हो जाती हैं चीज़ें और वो उसे पता होता है कि ए फॉर एक्स होता है, a for apple होता है। इस तरीके से वो पता करता जाता है। इसी तरीके से आप बी भी पढ़ाएँगे, B for ball, B for boy, B for bell, B for basket. इसी तरीके से सी को पढ़ाना है, इसी तरीके डी को, इस तरीके से हमें बहुत से बहुत एल या एम तक पढ़ाना है। इतना ही काफ़ी रहता है बच्चों के लिए, क्योंकि वो छोटे बच्चे हैं, इतना सारा वो कवर एक साथ नहीं कर पाएँगे। और अगर वो ज़्यादा कवर कर पाते हैं तो और अच्छी बात है, आप ज़्यादा भी कवर करा सकते हैं। अब दूसरी बुक की बात करते हैं। दूसरी बुक है ये अक्षर ज्ञान की। अक्षर ज्ञान में क्या है, आ से अनार, बड़े आ से आम। तो इसको भी हमें केवल स्वर, जो हमारे बड़ा अंक खाली होता है वह स्वर तक आपको कराना है। जैसे छोटे आ से अनार, छोटे आ से अजगर, इस तरीके से करते हुए फिर हम यहाँ आ जाएँगे। बड़े आ से आम, बड़े आ से आग, छोटी से इमली, बड़ी से इमरती, छोटी से इमरती, बड़ी से ईख, बड़ी से ईंट। इस तरीके से अगर हम करते हुए रे से ऋषि और ए से एड़ी, यहाँ पर बड़ा अंक खाली तक हमें पढ़ाना होता है, क्योंकि नर्सरी में जब बच्चा आता है तो ये भी नर्सरी में ही कवर कराया जाता है। pre nursery में सिर्फ यहीं तक पढ़ाना होता है। केवल आपको पढ़ाने पर जोर देना, ना कि कोई चीज़ लिखाने पे, क्योंकि केवल बच्चों को पहचान होनी चाहिए। क्या पहचान? जैसे ये क्या है, अनार, इसको बच्चा देख के पहचान जाए अनार। या ये क्या है, छोटा आ, इस बस यही पहचान होनी चाहिए बच्चों को। छोटी ई, इमली, आम, ये चीज़ पहचान होनी चाहिए। बस हमें केवल पहचान करवाना है और लिखवाना बिल्कुल भी नहीं है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम। ये है आपकी वन टू थ्री की बुक। ये मेरे पास पिक्चर बुक है, एक्चुअली अलग से नहीं है। तो ये वन टू थ्री की इस तरीके से कोई बुक अगर आपके पास हो तो ये वाली बुक आप परचेज कर सकते हैं। इसमें आपको कैसे करना है, one one two one two, Three, one, two, three, four, one, two, three, four. इस तरीके से आपको पढ़ाते हुए जाना है। इस तरीके से पढ़ाने का फ़ायदा ये होगा कि बच्चों को काउंटिंग करनी आ जाएगी, क्योंकि आगे उनको काउंटिंग सीखनी सीखनी है। Five, one, two, three, four, five. तो इस तरीके से फिंगर जब बच्चे एक एक चीज़ पर रखेंगे तो उन्हें आगे चल के काउंटिंग में परेशानी नहीं होगी। तो आपको ये कहाँ तक कराना है? सिर्फ टेन तक। pre nursery में सिर्फ टेन तक ही आता है। इस तरीके से आप कोई ऐसी बुक ले लीजिए, नहीं तो कोई मैथ की आप बुक अलग से परचेज कर सकते हैं। फिर बात करते हैं, कुछ पोर्शन होता है हमारा जीके का। तो जीके के पोर्शन में आपको क्या कराना है? सिर्फ आपको वही रिकॉग्नाइजेशन कराना है, यानी पहचान करवाना है। जैसे इसमें बहुत सारे एनिमल बन रहे हैं तो इतने सारे एनिमल तो बच्चा नहीं रट पाएगा, तो मेन मेन जो एनिमल है, जैसे टाइगर है, एलिफेंट, डॉग, कैट, हॉर्स, ये सब की पहचान आपको बच्चे को करानी है, सिंपल सिंपल से। अब इसमें बहुत सारे जो वाटर एनिमल हैं वो दे रखे हैं, तो सारे वाटर एनिमल बच्चा छोटा बच्चा है क्योंकि रट नहीं पाएगा, तो आप अगर चाहें तो टर्टल, शार्क को यहाँ पर आप शार्क कहलवा सकते हैं या फिश के तौर पर भी आप सिखा सकते हैं, क्योंकि बच्चा भी छोटा है। नेक्स्ट है ये बर्ड्स। birds name में आप करा सकते हैं hen, pigeon, sparrow, cock, parrot, ये सब बिल्कुल आसान आसान वाले। इधर आप देख सकते हैं इंसेक्ट्स हैं, ये इंसेक्ट्स में आपकी बटरफ्लाई, केवल बटरफ्लाई करा दीजिए और बाकी बच्चों के लिए थोड़ा टफ हो जाएगा। अब आते हैं फ्रूट्स। फ्रूट्स बच्चे जल्दी याद कर लेते हैं, क्यों? क्योंकि हमारे घर में फ्रूट्स आते रहते हैं। जब घर में फ्रूट्स आते हैं तो हम उन्हें पहचान करवाते हैं कि ये कौन सा फ्रूट है, मैंगो, ग्रेप्स, गुआवा, पोमीग्रेनेट। तो जो जो फ्रूट्स हमारे घर में आते हैं, एप्पल, बनाना, तो वो बच्चे आसानी से लर्न कर लेते हैं। नेक्स्ट है वेजिटेबल्स। वेजिटेबल आपको बिल्कुल सिंपल वाली करानी है, जैसे potato, tomato, onion, lemon, carrot, ये सारे हमारे घर में मोस्टली सब्जियां आती रहती हैं। आती तो ये सारी सब्जियां हैं, लेकिन जो आसानी से जो याद होती हैं वो बच्चों को होती हैं। आपको सबसे पहले पोटैटो, टोमेटो, कैरेट, अनियन, ये याद होती हैं बच्चों को। इधर फूड में हमें कुछ याद नहीं कराना, थोड़ा टफ है ये फूड का पोर्शन। और ये फ्लावर का जो पोर्शन है, फ्लावर में आप रोज करा सकते हैं, सिंपल बस रोज और लोटस, आपको दो ही फ्लावर इसमें कराने हैं। और आगे ये सारी टफ है बुक्स, ये क्लॉथ है, आर्टिकल है, इतना बच्चा लर्न नहीं कर पाता है। और आपका कोई ऑब्जेक्ट ऐसा है, जैसे घर में बाथरूम का कोई ऑब्जेक्ट है, बच्चा रोज देखता है ये बकेट है, ये टूथब्रश है, तो इस तरीके से आप पहचान करवा सकते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ये है कुछ हमारी rhymes की और बालगीत की किताब आती है, ये टू इन वन करके एक ही किताब में दोनों होती हैं।
तब ये इसमें क्या होता है, इंग्लिश की rhymes भी दी होती हैं और इधर हिंदी की rhymes भी दी होती हैं। तो आप एक दो rhymes अगर आप चाहें, एक दो इंग्लिश की इजी इजी और एक दो हिंदी की भी आप करा सकते हैं लर्न, इसमें कोई परेशानी नहीं होगी। देखिए जैसे early to bed and early to rise makes a man healthy wealthy and wise, इसको आप कैसे याद कराएंगे? जैसे बच्चा रोज सुबह उठ रहा है या आप जब भी अपना कोई घर का काम कर रहे हैं, जैसे खाना बना रहे हैं, कपड़े धो रहे हैं, कोई भी काम कर रहे हैं, तब आप इसको बोलते जाइए, बच्चा पीछे पीछे आपकी बात रिपीट करता जाएगा। तो उसे आपको स्पेशली कोई लेके बैठने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि आप स्पेशली लेके बैठ रहे हैं और इसे याद करा रहे हैं। आप बोलते जाइए, बच्चा आपके पीछे रिपीट करता जाएगा। कुछ चीजें ऐसी होती हैं बच्चा सुन सुन के भी याद कर लेता है। तो एक दो आपको इंग्लिश की और एक दो हिंदी की पोयम याद करवाने हैं। ये भी सारी वही है, पोयम की बुक है। तो इस तरीके से आप चार पांच ऐसी किताब ले लीजिए जिससे आप अपने बच्चे का घर में ही सारा कोर्स करा लेंगे और बस नेक्स्ट क्लास में एकदम उसका नर्सरी में ही एडमिशन हो जाएगा। तो ये है सारी अक्षर ज्ञान है, अल्फ़ाबेट है एक किताब। एक किताब आप चाहें तो मैथ्स की अलग ले लें, नहीं तो अगर अल्फ़ाबेट में भी कभी कभी मैथ्स का पोर्शन दिया होता है वो भी आप ले सकते हैं। और एक ये किताब है जो आपके जीके के काम आएगी, पिक्चर जिसमें होते हैं रिकॉग्नाइजेशन, इस तरीके से। और एक आप ले लीजिए किताब rhymes की। बस ये सारी किताबें आपको लेनी है, इससे ज़्यादा आपके बच्चों को नहीं करना। और एक चीज़ और मैं आपको बताती हूँ कि हम यह पढ़ाने के साथ साथ क्या करते हैं, घर में बच्चा होता है तो वो कोई भी जैसे पेन है या पेंसिल है तो उसको चलाने की कोशिश करता है। तो आप ऐसी कोई खाली आपके पास कोई पुरानी सी कोई कॉपी पड़ी हो और उधर साइड आपका प्लेन हो या लिखा हुआ भी हो तो आप बच्चे को दे दीजिए। बच्चा क्या करेगा, शुरू में ऐसे ऐसे पेंसिल चलाएगा, ऐसे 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 चलाएगा, तो उसे चलाने दीजिए। इससे क्या होगा, इसकी ये मसल्स जो होंगी स्ट्रांग होंगी, पकड़ने के लिए होल्ड करना पाएगा बच्चा। तो इस तरीके से चलाने दीजिए। धीरे धीरे आप इसे इंस्पायर करेंगे, तब क्या होगा, बच्चा इस तरीके से, इस तरीके से नहीं और ऐसे पकड़ेगा, बच्चा कस के पकड़ेगा, तो धीरे ऐसे ऐसे उल्टा सीधा लाइन बनाएगा। तो लाइन उसे उल्टा सीधा ड्रॉ करने दीजिए, खूब उसे ड्रॉ करने दीजिए। बस ड्रॉ करने का मतलब यही है कि उसकी जो मसल्स हैं उन्हें हमें स्ट्रॉन्ग करवाना है। बाकी आप ऐसे ड्रॉ कर दीजिए। धीरे धीरे जब बच्चा ऐसे ऐसे करने लगे, सही से पेंसिल होल्ड करने लगे, तब आपको क्या करना है, एक तो standing line, sleeping line और slanting lines, ये तीन लाइन आपको घर पे लर्न जरूर करानी है। कौन सी लाइन है? standing line, sleeping line और slanting lines, ये तीन लाइन जरूर आपको करानी है। कब? जब आप बच्चों को घर में छह से सात महीने तक पढ़ा लें तब, क्योंकि अभी तो रिकॉग्नाइजेशन में और बच्चे को पेंसिल ऐसे पकड़ने में फिर ऐसे पकड़ने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो यही थी वीडियो, कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.